जय जगन्नात, अपन समस्तं को सुवेच्छा, महाप्रभु जगन्नातंकर स्रीचरणे कोटी-कोटी नमन, महालक्ष्मिन को नमन, मन्चव प्रे उपस्थित, आम समस्तं को नेता, ओडिसार बरपुत्र, केंद्रिय मंत्री, श्री धर्मेंद्र प्रधान को प्रणाम, समस्त विद्वत्जन, जो मने मन्चव प्रे उपस्थित अचंती, समस्तं को बहु बहु प्रणाम, आज मैं धन्यवाद देना चाहूंगा, मुझे मालूम है, भारत वर्ष से और विश्व भर से लोग यहां आएं, मैं ओडिया में भी बोलूंगा, कम बोलूंगा, मकर हिंदी मे में भी बोलूंगा, ताकि सभी समझ सके, सरप्रतम में धन्यवाद देना चाहूंगा, मान्य केंद्रे मंत्री जी को, कि आज वो अकेले नहीं आएं, महाप्रभु जगनात जी के आशीरवाद से, मा लक्षमी के प्रसाद को लेकर, वो आज यहां सदासिफ परिशर में आए और यहां प्रसाद लगभग सौ करोड का प्रसाद है, सौ करोड का वित्त लेकर वो आएं हैं, जिससे यहां जो पुन्य परिशर है, उसमें और बढ़ोतरी हो सके, ग्ञान की गंगा और अविरल रूप से यहां बह सके, इस कारण से वो मा लक्षमी के आशीरवाद से आए हैं, उनको बहुत बहुत धन्यवाद, जब एक कल्प का अंत होता है, और दूसरा भावी कल्प आरंभ होना होता है, तो महा विश्नु सयन में जाते हैं, अभी विश्नु सयन में हैं, तेईस नवंबर को वो जगेंगे, तो अभी सयन में हैं, जब एक कल्प अंत होता है और विश्णु दूसरे कल्प की चिंता करते हैं तो वो सयन में होते हैं शीर सागर में सेस नाग के उपर उपर नब होता है अर्थात वायू होती है नीचे शीर सागर होता है और उनके श्री चर्णों में महालक्ष्मी बैटी होती है और जब परम तपस्या करके भावी कल्प का अनुमान किस प्रकार का भावी कल्प होगा इसका अनुमान विश्णु लगा लेते हैं जिसको अंग्रेजी में आइडिया कहा जाता है वेन अइडिया डौन्स तभी उनके नाभी पद्म से ब्रह्मा उपजते हैं और जैसे ही ब्रह्मा उपजते हैं महालक्ष्मी रिसोर्स देती है संपत्ति देती है संपदा देती है आशिरवात देती है और तब जाके भविश्य के श्रिष्टी का निरमान होता है ये सनातन की सुन्दर्ता को देखिए विष्णु इस आइडिया लक्ष्मी इस रिसोर्स आइडिया एंड रिसोर्स तोगेदर फॉर्म तो गिव राइस तो ग्रीएशन महालक्ष्मी कोई महिला है और विष्णु कोई पुरुश है यह इस प्रकार से भी भक्ति नहीं हो सकता है ना वह हुआ ना कोई पुरुश है नाव रिसोर्स होगा अगर चंद्रयान विष्ण में आया नरेंद्र मोधी जी के मन में कि चंद्र के ऊपर भारत को पैर रखना है अपने यान को भेजना है then we got the resources हमारे पास साइंटिस्ट भी थे हमारे पास वित्त भी था और चंद्रयान पहुंच गया Modi जी ने आइडिया लगाया कि ऐसे नहीं चलेगा विश्वगुरु बनना है सभी देशों को आना पड़ेगा G20 संभव हो गया महालक्ष्मी ने रिसोर्स दे दिया Modi जी ने ये आइडिया लगाया he came to the conclusion that there are so many people who have been affected by COVID COVID में COVID रे बहुत लोकों को उपरे तांकर आजीविका उपरे बहुत कोष्ट है इची तांको आमे अन्नो जोगेई दबा असी कोटी लोकों को समग्र भारत बर्श रे एवे पूनी पांचा बर्श भाई नरेंद्र मोदी अन्नो जोगेई बा पाई संकड़ पाद हेले आउ महालक्ष्मी तांको आसीरबाद कले तांको रिसोर्स दे देले आउ महालक्ष्मी तांको आजी संस्टुद भासारे लक्ष्मी पुराण अबे जस्त मानिया केंद्रियमंत्री धर्मेंद्र प्रधान उन्मोचित करी चंती मुएबे देखुतली बही खोली की सित्रे महालक्ष्मी अस्टकम मध्याची इंद्र लखी चंती से थी पाईं I will end my rendition with the rendition of this महालक्ष्म अस्टकम नमस्ते अस्तु महामाये श्रीपीठे सूर पूजिते शंख चक्रगदा हस्ते महालक्ष्मी नमोस्तुते नमस्ते गरुडारूढे कोलाशूर भयंकरी शुक सर्व दुख हरे देवी महालक्ष्मी नमस्तुते सर्वग्ये सर्व वरदे सर्व दुष्ट भयंकरी सर्व दुख हरे देवी महालक्ष्मी नमस्तुते सिद्धी बुद्धी प्रदे देवी भुक्ति मुक्ति प्रदायिनी मंत्र मूर्ते सदा देवी महालक्ष्मी नमस्तुते, आध्यांतरहिते देवी, आध्यशक्ती महेश्वरी, योगजे, योगसंभुते, महालक्ष्मी नमस्तुते, स्थूल सुक्ष्मह महारा उद्रे, महाशक्ती महोदरे, महापापहरे देवी, नारायनी नमस्तुते, पद्मासनी स्थिते देवी, परं ब्रम्ह स्वरूपिनी परमेशी जगन्मात महालक्ष्मी नमस्तते स्वेतांबर धरे देवी नानालंकार भूशते जगस्थिते जगन्मात महालक्ष्मी नमस्तते महालक्ष्मी अश्ट्रकं स्तोत्रम यह पठेत भक्ति मानरह सर्वसिध्धी मवापनोती राज्यं प्रापनो एककाले पठे नित्यं, महापाप विनाशनं, द्रीकाले यह पठे नित्यं, धनधान्य समन्विता, त्रीकाल्यं यह पठे नित्यं, महाशत्रू विनाशनं, महालक्ष्मीर भवे नित्यं, प्रसन्ना वरदा सुभा, इती इंद्रकुतं महालक्ष्म्याष्टकं संपूर्णं जोदी आपड़ों को आमों वीडियो टी भलो लागिला तेवे आमों चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्रेब करी बखो जमा भी भूलों तो नहीं